नमस्कार दोस्तों, Excel Academy पर आप सभी का स्वागत है दोस्तों, इन दिनों देश-विदेश हर जगहां बहुत पक्षी बैठ के चल रही है इन दिनों आप देखी रहे हैं कि वर्ल्ड मीडिया, G-Saber और G20 देशों की बैठ को लगातार कबर कर रहा है इनी बैठकों में इसी महीने, Quad Summit भी आस्टेलिया में होने वाली थी परंत United States of America के President, Sleepy Joe Biden के इसमें भाग ना लेने के कारण इसे रद्द कर दिया गया कुछ बिसेसग इसे चाइना की एक बड़ी जियो पलिटिकल विक्ट्री के तोर पर देख रहे हैं तो कुछ लोग इसे अमेरिका की पुरानी यातत बता कर इसकी आलोशना कर रहे हैं तो आज की इस वीडियो में हम ये जानने की कोसिस करेंगे कि आखिर किस वज़ा से बाइडन ने लास्ट मोमेंट पर अपने आस्टेलियाई दोरे को रद्द कर दी इसकी सबसे बड़ी वज़ा है अमेरिका की डेट क्राइसिस जो पूरी दुनिया की अर्थ व्योस्था को दुबाने का माददा रखती है ऐसे में सबसे बड़ा सवाल ये उखता है कि अमेरिका में आखिर चल क्या रहा है पहले तो अमेरिका के बड़े बैंक जैसे सिल्कॉन बैली बैंक तथा सिगनेचर बैंक ये सब दूब गए जिससे की एक रिसेशन का माहौल आलरेडी बना हुआ है आपको बता दें कि जब लगातार दो तिमाही तक ग्रोथ निगेटिब में रहती है तो उसे रिसेशन कहते हैं इस तरह से और भी जो अर्थ ब्योस्ता से संबंदे सब्दावलिया हैं उसको जानने के लिए आप हमारी इंडियन एकॉनमी की प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं बहुत ही बिस्तार से और बहुत ही बेतरी नंग से वहाँ पर पढ़ाया गया है फिर वापस मुद्दे पर आते हैं दोस्तों अमेरिका आज जिस क्राइसिस के मुहाने पर खड़ा हुआ है ये उसके लिए कोई नई बात नहीं है इसका एक लंबा इतिहास रहा है अभी बर वैसे अपने डेट सीलिंग को नहीं बढ़ाता है तो ये वैसे के डिफाल्ट होने की बहुत अधिक प्राइक्तात्वा संभावना मनी हुई है बाइडन डेट सीलिंग को बढ़ाना चाह रहे हैं परंत रिपब्लिकन पार्टी के सांसद इसका बिरोफ कर रहे हैं क्योंकि डेट सीलिंग बढ़ाने के लिए ये आवस्यक है कि यूएस कॉंग्रेस इसके लिए ओट करे और रिपब्लिकन पार्टी अभी भी हाउस आफ रिप्रेजेंटेटिव को कंट्रोल में रखती है यानि वहाँ पर हुए बहुमत में है रिपब्लिकन सांसत कर्ज की सीमा को ब आगे बढ़ने से पहले आईए इसको समस लेते हैं कि ये डेट सीलिंग होती क्या है दोस्तों सीधे सब्दों में कहें डेट सीलिंग या डेट लिमिट रिण की वह अधिक्तम रासी है जिसे संग्हिये सरकार बित्तिये दायित्तों को पूरा करने या अपने खर्चे पूर करने के लिए उधार ले सकते हैं भारत और अमेरिका सहित दुनिया के अनेक देशों का बजट घाटे में ही चलता है सरकारें आमतोर पर जितना टेक्स से कमाती हैं उससे अधिक कहीं खर्च करती हैं इसका मतलब यह है कि सामाजिक सुरच्छा, मेडिकेयर, सायन्य और अन्य वेतन, रास्तिय रिंड पर व्याज, टैक्स रिफंड, आधी जैसी चीजों के भुकतान के लिए इन्हें उधार लेने की जरूरत होती हैं सरकारों द्वारक कर्ज लेने की अउधारना कोई नहीं नहीं है दुनिया भर की सरकारें अपने खर्च के लिए इसका इस्तेमाल क करती हैं पास्ट में ये वारफंडिंग का सबसे बड़ा कारण हुआ करता था परन्तु अब ज्यादा तर इसका इस्तेमाल आर्थिक गतविद्यों को सुचारू ढंग से चलाने के लिए किया जाता है किसी भी देश की सरकार साथियों मनमाने ढंग से कर्ज नहीं ले सकती ह कि जितना मर्जी के है उतना ले लो इसके लिए सभी देशों में एक नियम कानून बना होता है जिसके तहत ही आप कर्ज ले सकते हैं अगर अमेरिका का नेशनल डेट इस डेट सीलिंग को हिट कर जाता है तो अमेरिका और अधिक कर्ज नहीं ले सकता है और ये डेट को बढ़ाया है अत्वा निलंबित किया है ये देखा गया है साथियों कि जब भी वेस अपनी डेट सीलिंग को हिट करने वाला होता है फेडरल रिजर्व इसे बढ़ा देता है क्योंकि मौझूदा रास्टपती डेमोक्रेटिक पार्टी के है जोकि एक लेफ्ट या बामपंथी विचारधारा वाली पार्टी है इसलिए सोसल वेलफेर पर अधिक खर्ज करती है इस कारण से इनको अधिक कर्ज लेना पड़ता ह और इस वज़ा से ही इनका डेट सीलिंग से अधिक हो गया है इस कर्ज को आने वाली सरकारों को अधिक ब्याच के साथ चुकाना पड़ता है चूकि 2024 में अमेरिका में फिर से चुना होंगे अगर मान लीजिए कि टरम फिर से पावर में आ जाते हैं तो ये उन पर बोच बन कर सकता है यद इस बार USA Congress अपनी डेट सीलिंग नहीं बढ़ाती है तो US Treasury विभाग अपने बिल्स का भुक्तान करने में असमर्थ रहेगा इसका अर्थ ये होगा कि अमेरिका इतिहास में पहली बार डिफाल्ट में एंटर करेगा ट्रेजरी सचिव एलन ने कहा है कि सरकार क अर्थ ब्योस्ता सभी अमेरिकियों की आजीवका और बैस्विक बित्तिय स्थिर्था को आपूर्णी अच्छती होगी विसलेश्कों का कहना है कि एक बार डेट डिफाल्ट हो जाने के बार डालर कमजोर होगा सेर मार्केट गिर जाएगा और कई हजारों लोगों की नौक चली जाएं अमेरिकी राष्टपत की आर्थिक मामलों की सलाकार परिसत का बयान आ चुका है कि अगर कर्ज की सीमा बढ़ाने पर सहमती नहीं बन पाई और अनिश्चित्ता थोड़े समय के लिए भी खिच गई तो अमेरिकी अर्थ ब्योस्ता च्छे प्रत्सत से अधिक भ इसका मतलब यह होता है सात्यूं कि जब किसी वर्ष किसी तिमाही में जीडीपी की ग्रोथ रेट पहली बार नकारात्मक हो जाती है तो इसे कॉंट्रेक्शन कहते हैं इसके अलावा यूएस ट्रेजरी यूएस के साथ साथ दुनिया भर के बित्तिय संस्थानों की व्यवस्था में कॉंट्रेक्शन हुआ तो हमारा प्यारा भारत भी इससे प्रभावित होगा क्योंकि अमेरिका में इस वज़ा से मांग घटेगी और मांग घटने से हमारा निर्याद भी प्रभावित होगा जिससे दूसरे देशों की बहुत सारी कंपनिया भी प्रभाव डॉलर में होता है जिसको लेकर अभी हाली में ASEA के सबसे बड़े बैंकर उदे को तक जी ने इसी बात को लेकर अमेरिका को सुना दिया था उन्होंने कहा दिया कि अमेरिकी डॉलर दुनिया का सबसे बड़ा financial terrorist है और ये बाते उन्होंने एकड़म सटीक बोली है जैसे इन्होंने रसिया के साथ किया है, तो एक डर सा लगा रहता है सभी देशों को, तो ऐसे में आवसेकता है डालर का वर्चस खत्म किया जाए और डी डॉलराइजेशन किया जाए, फिलाज डी डॉलराइजेशन पर हम फिर से कभी विस्तार से बात करेंगे, पास्ट में जब ऐसी क्राइसिस अमेरिका देख चुका है, ऐसी क्राइसिस 2011 में भी अमेरिका के सामने खड़ी थी जब पराग ओवामा रास्ट पती थे, तो उस दावरान भी हाउस आफ रिप्रजेंटेटिव को रिपप्लिकन द्वारा कंट्रोल किया जाता था, जब ओवामा प्रसा खत्म नहीं होगी, इसके फिर भी गहरे प्रभाव हमको दिखाई देंगे, यदि debt ceiling बढ़ा दी जाती है, तो US Treasury को funds raise करने के लिए bonds raise करने पड़ेंगे, जिससे देश की तरलता प्रभावित होगी, अगर आपको लगता है, यदि US अपने debt ceiling हिट कर जाता है, तो Biden सरकार और bonds जारी नहीं कर पाएगी, तो फिर उनका debt भी नहीं बढ़ेगा, तो उस पर ब्यास भी नहीं देना पड़ेगा, अगर debt नहीं बढ़ रहा है, लेकिन साथ हों आपको ये ध्यान देना पड़ेगा, कि कम ब्यास दरों पर भी आने वाले कुछ दसकों में, US के interest payment 4.2 trillion dollar पर प कुराने कर्ज से ही करती है, और अगर interest rate अधिक होगा, तो सरकार के लिए इसे वहन करना आसान नहीं होगा, इसका भुकतान करने के लिए उसे और अधिक कर्ज लेना पड़ेगा, इस प्रकार अमेरिका एक 20th cycle में फास जाये, जिससे अमेरिका में ब्रोजगारी तेजी से बढ़ेगी, दैनिक भत्ते और अमेरिकी नागरिकों को लोन्स पर भी अधिक ब्याद चुकाना पड़ेगा, जिसकी वज़ा से उनकी spending कम हो जाएगी, और इसका सीधा असर देश की GDP पर पड़ेगा, क्योंकि GDP is equal to C plus I plus G plus X minus M, ये होता है, ये कीन्स का अर्थसास्त्र है, ये सारी चीजें हमने आपको अर्थव्योस्ता में पढ़ा रखी हैं, पहले साथियों आप अपनी अधाना मजबूत करिये, तभी ये सारी चीजें आपको एकड़म crystal clear हो पाएंगी, समझ में बहुत अच्छे ढंग से आएंगी, ये current affairs की class रहती है, यहाँ पर इतना scope नही reboot करनी पड़ेगी, तो इसके लिए आप हमारी playlist चेक करिए, वहाँ से पढ़िए, फिर आपको current की चीजें आसानी से समझने आएगी, अब आये जानते हैं कि क्या इस system का कोई और भी विकल्प है, जिससे ये जो दुनिया भर में क्योस मचने की इस्तिती आ जाती है, उस वो debt ceiling, राजकोसिये जिम्मेदारी ठोपने का एक भयानक तरीका बताते हैं, इसको समझने के लिए हमें US budget को समझना पड़ेगा, जो कि तीन भागों में divide होता है, इसमें पहला होता है साथियों, mandatory spending यानि अनिवारे खर्च, सबसे ज्यादा खर्च अमेरिकी सरकार इसी पर करत ही है, इसमें सामाजिक सुरच्छा, मेडिकल सुविदा, दिब्यांगों के लिए funds, military को बेतन, जैसे खर्च समलित होते हैं, जो भी monetary social spending है, वो लगातार बढ़ती जा रही है, आने वाले समय में ये और भी बढ़ती चली जाएगी, और दूसरा होता है discretionary spending, इसमें military budget और सि 866 billion dollar था, और financial year 2024 में इसे 800 billion dollar करने का प्रस्ताव अमेरिकी Congress को भेजा गया है, high spending तो साथियों इसका एक पहलू है, परन्त इसका दूसरा कारण है, अभी तक अमेरिका के इतिहास में जितने भी राष्टपती हुए हैं, उनके द्वारा tax rate में कटवती की गई है, जिसकी की growth rate बढ़ जाएगी, लेकिन कई बार, सही बात है, लेकिन कई बार इसके दुस्प्रभाव भी हमको दिखाई देते हैं, जैसे पहला काम तो ही है कि government का revenue कम हो जाता है, और विसम परिस्थितियों में government द्वारा ही खर्च जो किये जाते हैं, उनसे ही अर्थव्योस्था आ उतनी उबार पाएगी, ये समस्या हो जाती है, तो ये चीजें जो है अमेरिकी राश्पतियों को साय एकॉनमी के उतनी समस्थ नहीं थी, इसके लावा अगर बात करें साथ ही हो, तो अमेरिका एक उपभोकता आधारित देस है, यहां पर standard of living काफी जाता है, जो काफी आप इनी वजहों से इसे राश्पोसिय जिम्मेदारी थोपने का एक भयावा तरीका कहा जाता है, मुझे उमीद है आपको ये चीज समझ में आ गई होगी, अब इसके लामा जो कुछ लोग हैं वो सुझाओ दे रहे हैं, कि debt limit को पूरी तरीके से खत्म कर देना चाहिए, तो भूले, आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद,